स्वागत है आपका कुक विद मंजुला में और मैं मंजुला पाठक। आज हम बनाने वाले हैं sabudana ki kheer थोड़े अलग तरीके से, जिसको हम बनाएंगे गुड़ से। फिर भी बहुत ही टेस्टी खीर बनेगी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाना भी बहुत ही इजी है। इसके लिए हमको चाहिए एक कप साबूदाना। आप किसी भी साइज़ के साबूदाना ले सकते हैं। ये मैंने मीडियम साइज़ साबूदाना लिए हैं, आप छोटे साबूदाने भी ले सकते हैं। अब हम साबूदाने को सबसे पहले धोएंगे पानी से, अच्छे से इसको धो लेंगे और इसका जो पानी है इसको अलग कर देंगे। हम इसको एक से दो बार धोएंगे ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाएं साबूदाने। ये देखिए, और उसके बाद हम इसको थोड़ी देर भिगो कर रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए। आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं, रात भर के लिए भी रख सकते हैं। पानी हम इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस इतना ही पानी डालना है जितने में ये सोक्ड हो जाएं, फूल जाएं। और ये देखेंगे आप दो से तीन घंटे के बाद ये साबूदाने अच्छे से फूल गए हैं। और ये देखिए कितने अच्छे से एकदम अलग-अलग हैं, चिपचिपे नहीं हैं और बहुत अच्छे खिले खिले साबूदाने हैं। इससे हमारी खीर भी बहुत अच्छी बनेगी। अब हम दूध को उबलने रख देंगे और जैसे ही हमारे दूध में अच्छे से उबाल आ जाएगी हम इसको चलाते रहेंगे। और जब दूध अच्छे से उबल जाएगा, ये मैंने यहाँ पे आधा लीटर दूध लिया है, दो ग्लास दूध है ये। जब दूध अच्छे से उबल जाए उसके बाद ही हम इसमें साबूदाना डालेंगे, पहले हमको नहीं डालना है। और आप देखेंगे कि पाँच मिनट में ये खीर बनकर रेडी हो जाएगी। अगर आपको कभी लगे कि खीर आपकी पतली बन रही है तो आपने जो ये साबूदाना भिगो कर रखे थे उसमें से थोड़े से साबूदाने, दो तीन चम्मच साबूदाने पानी डालकर मिक्सर में पीस कर उसका घोल बनाकर इसमें डाल देंगे अगर खीर में, तो साबूदाने की खीर और भी ज़्यादा गाढ़ी बनेगी। अब हम इसको चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम थोड़ा तेज़ ही रखेंगे ताकि जल्दी से उबाल आ जाए। एक से दो बार जब अच्छे से उबाल आ जाएगी उसके बाद हम इसको मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। बहुत ही अच्छी खीर बनकर रेडी होगी और आप ये छोटे बच्चों को भी खिला सकते हैं खीर। और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ये देखिए हमारी खीर ये अच्छे से उबल गई है। तो अब इसमें हमने कटे हुए सूखे मेवे डाले हैं, बादाम, पिस्ता और थोड़े से केसर। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग डाल सकती हैं, जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको डालने हैं। अब हम इसको उबलने देंगे। दस मिनट में ये खीर एकदम अच्छे से बनकर रेडी हो जाती है। एक इलायची को कूट कर डाला है। चलाते रहेंगे खीर को, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाती है, इसलिए आपको ध्यान रखना है, इसको अच्छे से चलाते रहना है। और आप देखेंगे कि खीर हमारी एकदम गाढ़ी हो गई है और बनकर रेडी हो गई है खीर।
क्योंकि हम गुड़ की खीर बना रहे हैं तो हमको ये बात याद रखनी है कि जब हम खीर में मीठा डालेंगे, गुड़ डालेंगे तो गैस का फ्लेम बंद करने के बाद थोड़ी सी खीर जब ठंडी हो जाएगी तब डालेंगे। अगर हम ऐसी उबलती हुई खीर में अगर हम गुड़ डालेंगे तो जो ये दूध है, खीर है, फट जाएगी और इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। इसीलिए जब अच्छे से ये दूध उबल जाए, खीर अच्छे से पक जाए, उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और उसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। पाँच से दस मिनट में जब ये हल्की ठंडी हो जाएगी खीर, ये देखिए ठंडी हो गई हमारी खीर। अब हम इसमें डालेंगे गुड़। गुड़ का जो हमने पाउडर फॉर्म बना लिया है, पाउडर फॉर्म करके ही डालेंगे। ये दो बड़े चम्मच गुड़ है, आप जितना मीठा पसंद करते हैं वैसे गुड़ डालें और इसको चलाएंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए गुड़ और ये हमारी खीर बनकर रेडी है। आप साबूदाने को खीर को ठंडा करके खाएंगे तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। बहुत ही टेस्टी खीर बनकर रेडी हुई है। आप भी ये खीर ज़रूर बनाएं और व्रत में भी खा सकते हैं। आप किसी भी fasting टाइम पे आप ये खीर ले सकते हैं। और कभी आपका कुछ मीठा खाने का मन हो तो ये खीर बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम सामान में ये खीर बनकर रेडी हो जाती है। तो आप ये खीर बनाएं और इन्जॉय करें। और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें इसी तरह की हेल्दी और अच्छी रेसिपीज़ के लिए। और गुड़ की खीर बनाते समय याद रखें, पहले खीर को थोड़ा ठंडा होने दें, उसके बाद ही गुड़ डालेंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।